महाभारत में कर्ण को कुल कितने श्राप मिले हैं और क्यों मिले हैं। आईए जानते हैं उसके बारे में। पृत्वी माता का श्राप एक बार कर्ण कहीं जा रहा था। तब ही रास्ते में एक कन्या मिली जो घी के जमीन पर गिर जाने के कारण रो रही थी। कर्ण ने जब कारण पूछा तो उसने बताया कि अगर घी लेकर घर नहीं गई तो मेरी सौतेली माँ पिटाई करेगी। इस बात पर कर्ण को दया आगई। जहां घी गिरा था वहां की मिट्टी को मुठी में भरकर निचोड़ कर घी निकालने लगा। इस बात से पृत्वी माता को कष्ट हुआ और उन्होंने श्राप दिया कि जीवन में निर्नायक युद्ध में वह भी उसके रत को पकड़ डेद दिलेंगी। गुरू का श्राप परशुराम का प्रण था कि वह शस्त्र विद्या का ज्ञान केवल क्षत्रियों को देगे। लेकिन कर्ण ने जूट बोलकर उनसे अस्त्र शस्त्र का ज्ञान लिया। बाद में भेद खुलने पर उनके गुरू ने श्राप दिया कि जब तुम्हें इस विद्या की सबसे ज्यादा जरूरत होगी तब ही तुम इसे भूल जाओगे। ब्रामन का श्राप शब्द भेदी बान का अभ्यास करते समय कर्ण ने एक गाय को मार डाला। वह एक ब्रामन की थी। ब्रामन ने श्राप दिया कि युद्ध के बीच में तुम भी ऐसे मारे जाओगे। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ सिखने को मिला हो तो कमेंट करके जरूर बताना और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।